Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी संडे का दिन है, सुबह का टाइम है और यहाँ पे मैं उठ चुकी हूँ। आज उठने में थोड़ा सा लेट हो गया था मुझे, अभी आठ बज गए थे या फिर सवा आठ का टाइम था, इस टाइम मैं उठी थी। संडे के दिन ना थोड़ा सा आलस आ जाता है, मन नहीं करता उठने का। तो यहाँ पे बस मेरी आँख खुली नहीं रही थी, ज़बरदस्ती खोल रही थी आँखों को। रात को ना एडिटिंग वगैरह करनी पड़ती है मुझे अपनी वीडियोस की और उसके बाद ना सोने में मुझे थोड़ा सा लेट हो जाता है। तो उसके बाद सुबह उठने का मेरा बिल्कुल मन नहीं करता और उसमें भी मेरे बच्चे ऐसे हैं, पूरी रात अगर मैं इनको सोने के लिए ना बोलूँ ना तो ये पूरी रात ना सोएं, बड़ी मुश्किल से इनको सुलाना पड़ता है मुझे। तो देखिए यहाँ पे मैं उठ चुकी हूँ, दोनों बच्चे भी मेरे अभी सो रहे थे। और एक तो आजकल मौसम इतना ज़्यादा अच्छा है ना, मॉर्निंग के टाइम अपना ब्लैंकेट वगैरह छोड़ने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। अभी भी बाहर बारिश लगी हुई थी और मेरे बच्चे भी अभी उठ चुके थे। जितनी देर में मैं फ्रेशन अप होने गई थी तो मेरे बच्चों ने बोल दिया मम्मा हमें आलू के पराठे खाने हैं। तो मैंने तुरंत फ्रेशन अप होने के बाद आलू रख दिए थे बॉईल होने के लिए। यहाँ पे मेरे आलू बॉईल हो चुके थे। उसके बाद दिन में मैंने बनाना था आज राजमा राइस, तो मैंने राजमा भी साथ में बॉईल करने रख दिया है, सॉरी मतलब भिगो के रख दिया है, बॉईल मैं अभी नहीं करूँगी। जब मैं राजमा वगैरह बनाती हूँ ना, मुझे रात को ही भिगोना ज़रूरी नहीं लगता है। तो मैं मॉर्निंग में एकदम गर्म पानी में अगर आप राजमा भिगो देते हैं ना तो बहुत जल्दी दो घंटे में, दो ढाई घंटे में ही राजमा आपकी बहुत अच्छे से भीग जाती है। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और आज ना उठने में थोड़ा सा लेट हो गया था मुझे, जिस वजह से मेरे काम भी सारे लेट लेट हो गए। तो मैंने कोशिश करी कि मैं अपने टाइम पे ही सारे कामों को निपटाऊं। और मेरे साथ ये भी होता है, जिस दिन मेरे काम लेट होता है ना, मुझे लगता है कि आज मैं लेट उठी हूँ, तो उस दिन मेरे अंदर काम करने की स्पीड और ज़्यादा आ जाती है। तो मैं अपने टाइम से काम को फिनिश करने की पूरी कोशिश करती हूँ। यहाँ पे आलू मैंने सारे छील के रख दिए हैं और बाहर बारिश हो रही थी ना, तो इसलिए मुझे अपनी यहाँ पे खिड़की, सॉरी गेट के वहाँ पे बालकनी का जो गेट है वहाँ पे बैठ के चाय वगैरह पीना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि बाहर का मौसम आप देखोगे, बाहर का व्यू देखते हुए और ठंडी ठंडी हवा आती है बाहर से ना, तो चाय पीने का मज़ा डबल हो जाता है मेरा। तो यहाँ पे चाय वगैरह पी ली थी मैंने। और अक्रिस, जब भी मैं चाय बनाऊँ ना, अक्रिस को चाय ज़रूर चाहिए होती है, वो बहुत ज़्यादा टी लवर हो गया है। मतलब उसका ऐसा है कि मम्मा अपनी चाय भी मुझे दे दो, ऐसा बोल देता है वो। तो उसने और मैंने अपनी चाय इंजॉय करी। और यहाँ पे मैं बनाने लगी हूँ आलू के पराठे। अब स्टफिंग यहाँ पे मैं तैयार कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे बेसिक मसाले डाले हैं और साथ में थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। चाट मसाला और गरम मसाला डालने से ना पराठों का टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। बच्चों के लिए स्टफिंग अलग से निकाल दी है, क्योंकि मेरे दोनों बच्चे प्याज और हरी मिर्ची डाल के नहीं खाएंगे। बाकी अपने लिए मैंने लाल सॉरी प्याज और थोड़ा सा हरी मिर्ची चॉप करके रख दी थी। एकदम बारीक सा काट के रख दिया था और स्टफिंग बिल्कुल रेडी कर दी है। अब यहाँ पे जल्दी से बना लेंगे गर्मा गर्म आलू के पराठे, क्योंकि पराठे वगैरह का ऐसा होता है ना, जिस दिन आपको पराठे खाने होते हैं थोड़ा सा अगर लेट हो गया इनको खाने में तो आपका लंच टाइम पूरा ख़राब हो जाता है। मेरे साथ ऐसा होता है क्योंकि मेरे को ना इतनी जल्दी मतलब टाइम टू टाइम अगर सारी चीज़ें खा ली तो ठीक है, अगर मेरा थोड़ा सा नाश्ता वगैरह लेट हो गया तो मेरा लंच करने का रूटीन पूरा ख़राब हो जाता है, फिर मुझे भूख नहीं लगती। तो इसीलिए बस मैं जल्दी जल्दी से यहाँ पे पराठे सेक रही थी, बच्चों के लिए सेकते जाऊँगी और उनको देते जाऊँगी। और आलू के पराठे तो ऐसी चीज़ है, मतलब आप खाते टाइम कितने भी खा लो कम ही लगते हैं, मन करता है और खाते जाओ, पर थोड़ा सा मुंह पे कंट्रोल रखना पड़ता है, नहीं तो बहुत ज़्यादा खा लोगे ना तो फिर पराठे वगैरह बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं। दिन में मुझे राजमा भी बनानी थी तो आज दोनों चीज़ें ना ऐसी हो गई थी, मतलब हैवी राजमा भी काफ़ी हैवी होती है और पराठे तो हैवी होते ही हैं। पराठे भी मैं बच्चों के लिए तो ऐसे बनाती हूँ कि उनमें आटा कम और स्टफिंग बहुत ज़्यादा भरती हूँ ताकि एकदम अच्छे से पराठे बने। मुझे इस तरीके के पराठे बहुत पसंद आते हैं। और पराठे वगैरह ना मुझे हर किसी के हाथ के अच्छे भी नहीं लगते, या तो मैं खुद बनाऊँ या फिर मेरी भाभी बनाती है, मतलब आ, मेरे मायके में मेरी भाभी भी पराठे काफ़ी अच्छे बनाते हैं तो उनके हाथ के भी मुझे अच्छे लगते हैं। बाकी आ, इतने पराठे और मैंने किसी के हाथ के खाए तो नहीं हैं, मुझे अपने हाथ के पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। और बीच में मेरी दीदी यहाँ पर आई थी ना, आपको याद होगा, तो मेरी दीदी ने भी काफ़ी अच्छे पराठे बनाए थे। तो यहाँ पे देखिए पराठे वगैरह मैंने सेक दिए हैं। बाकी फिर जो है हमने नाश्ता भी अपना एंजॉय कर लिया था। मैंने पुदीने की चटनी बनाई थी कल शाम को, तो पुदीने की चटनी के साथ मैंने पराठे एंजॉय करे। और पराठे बटर के साथ भी मुझे काफ़ी <laughs> अच्छे लगते हैं। अभी बटर था नहीं, नहीं तो मैं बटर के साथ पराठा ज़रूर खाती। तो पराठे वगैरह खाने के बाद लग जाते हैं अपने काम पे, क्योंकि काम मुझे टाइम पे अपने सारे निपटाने हैं, नहीं तो काम लेट हो जाते हैं ना तो लंच बनाने में भी काफ़ी लेट हो जाता है। तो इसलिए बस रोबोट की तरह लग जाओ बस, तो जल्दी जल्दी सारे काम निपटाने पड़ते हैं अपने। सबसे पहले मैं कर लूँगी अपनी किचन की क्लीनिंग। और ये वीडियो संडे का कल का ही ये वीडियो है और आज का वीडियो देख के काफ़ी लोग खुश हो जाएंगे क्योंकि आज मैंने थोड़ा सा लंबा वीडियो बनाया है। सबकी शिकायत रहती है कि दीदी आप वीडियो इतना छोटा बनाते हो ना तो जल्दी ख़त्म हो जाता है, हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। आज आप वीडियो देख के खुश हो जाएंगे क्योंकि आज का वीडियो काफ़ी लॉन्ग है। यहाँ पे मैंने अपनी किचन की क्लीनिंग करी और बर्तन मैंने छोड़ दिए क्योंकि मुझे करनी है अपनी हेयर ऑयलिंग। और आप सबके क्वेश्चन इतने ज़्यादा आते हैं मेरे बालों को लेके कि मैं क्या करूँ, मुझे मजबूर हो गई आज वीडियो बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने ऑयल ले रखा है। जब भी आपको अपने बालों में हेयर ऑयलिंग करनी होती है ना तो हमेशा आप कोशिश करें जो भी आप ऑयल यूज़ करते हैं उसको हल्का सा गुनगुना कर ले, मतलब आप टच करो तो आपको फील हो गुनगुनापन, इतना गुनगुना करना है, बहुत ज़्यादा नहीं कि आपका हाथ जल जाए, इतना गर्म आपको नहीं करना है।
जब भी आप अपने बालों में ऑयलिंग करते हैं, अगर आप गुनगुना ऑयल लगाएंगे ना, आपको खुद से ही फील होगा। जब आप ऑयलिंग करेंगे आपको बहुत अच्छा सा फील होगा ऑयलिंग करते टाइम। तो मैं करती हूँ कोकोनट का ऑयल यूज़, और आप चाहे तो जैतून वगैरह या फिर जो भी आपको पसंद है वो वाला ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी हॉट कोकोनट वाला जो ऑयल आता है ना, मेरा वही ख़त्म नहीं हुआ था, मैं उसी को ही यूज़ करती हूँ। और कोशिश करें जब भी आप अपने बालों को वॉश करते हैं, चाहे आप रात को ऑयलिंग कर लो, अगर आप रात को टाइम नहीं मिल पा रहा है तो दो ढाई घंटे के लिए भी अगर आप ऑयल अपने बालों में रख लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। इससे आपके बाल एकदम ड्राई नहीं होंगे, तो बाल ना अच्छे रहते हैं एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट से। नहीं तो बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, एकदम रफ़ हो जाते हैं अगर हम ऑयलिंग नहीं करेंगे तो। तो ऑयलिंग करने में आपको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से अपने बालों में ऑयलिंग करनी है, बिल्कुल प्यार से करनी है ऑयलिंग, बिल्कुल भी तेज़ हाथों से नहीं करनी है। क्योंकि जब भी हम अपने बालों में ऑयलिंग करते हैं ना, तो हमारी स्कैल्प में मतलब हमारी जड़ें जो होती हैं बालों की ना, वो काफ़ी वीक सी हो जाती है, मतलब वो भीग जाती है ना, तो उनके टूटने का डर ज़्यादा रहता है। तो हल्के हल्के हाथों से ऑयलिंग करनी है आपको। और आपको लग रहा होगा मैं तेज़ कर रही हूँ, मैंने वीडियो स्टार्ट करा है इस वजह से, नहीं तो मैं अपने बालों की आ, मतलब ऑयलिंग बहुत हल्के हाथों से करती हूँ। तो आज मैं ऑयलिंग कर रही हूँ, कल मैं आपको बताऊँगी कि किस तरीके से आपको अपना हेयर वॉश करना है जिससे आपके बाल लंबे होंगे। कुछ कुछ मेथड मैं आपके साथ शेयर करूँगी जिससे आपके बालों की ग्रोथ बढ़ने में काफ़ी हेल्प होगी। क्योंकि आप सबके कमेंट इतने ज़्यादा आते हैं ना, मतलब हर दिन मेरे वीडियो में एक नए इंसान का कमेंट आता है कि दीदी आप अपने बालों में क्या लगाते हो। तो मुझे लगता है कभी कभार ना, मतलब हफ्ते में दो हफ्ते में एक बार मैं इस तरीके का कोई वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूँगी जिससे कि आपके बाल बढ़ने में आपकी थोड़ा सा हेल्प हो जाएगी। तो ऑयलिंग जब भी करोगे आप, आपको अच्छे से ऑयलिंग करनी है, बिल्कुल मतलब एक एक बाल में ऑयलिंग होनी चाहिए। मैंने ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा ले रखा था क्योंकि मुझे अपनी बेटी के बालों में भी ऑयलिंग करनी है, अभी तो नहीं कर पाऊँगी क्योंकि जूड़ा बना दूँगी मैं अपना आप। और जब भी आपके बालों में आप ऑयलिंग करते हैं ना, तो तुरंत कंघी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। बहुत से लोग बोलते हैं करनी चाहिए, पर मैं कभी नहीं करती हूँ, क्योंकि हमारे बालों की जड़ें ना बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं भीगने की वजह से, तो बाल बहुत ज़्यादा झड़ जाते हैं जब हम ऑयलिंग करते हैं। तो, तो कोशिश करें कि कम ही करें ऑयलिंग करने के बाद कंघी। और बालों में ऑयलिंग करते टाइम ऐसा नहीं है बिल्कुल आपने अपने बालों का घोल बना लेना है, बहुत अच्छे से एक एक बाल को ऑयल करेंगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा रफ मतलब फंसेंगे नहीं, इधर उधर उलझेंगे नहीं, तो आपको कंघी करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ये हो गया ऑयलिंग करने के बाद। अब जो है लग जाते हैं अपने घर की साफ़ सफाई में। मुझे अभी घर की झाड़ू पोछा वगैरह सब कुछ करना है, तो इसलिए बस ऑयलिंग करने के बाद मैं लग गई हूँ काम पे। और दिया बाती हस्बैंड करके चले गए थे मॉर्निंग में, तो इसलिए मैंने नाश्ता कर लिया था। एक जो है ना दिया बाती कर देता है ना, तो ये लगता है चलो मंदिर में जोत जल गई है, नहीं तो बिना जोत जलाए हुए मंदिर में नाश्ता वगैरह करना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए बस थोड़ा सा लेट भी हो गया था ना, आज मैंने आपको जैसे ही बताया उठने में लेट हो गया, पर जल्दी से जल्दी अपने काम में सारे निपटा लूँगी, ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ पे देखिए बस सारे घर में मैं लगा लूँगी सबसे पहले झाड़ू। और आजकल फ़र्श ऐसा हो रहा है ना, बिल्कुल मतलब एकदम चिपचिपा सा, आप सबका भी हो रहा है कि ऐसा, मतलब बरसात की वजह से ना हर जगह पे ऐसा हो ही जाता है शायद, क्योंकि बारिश इतनी ज़्यादा हो रही है। डेली के डेली मैं डेटॉल वगैरह डाल के या फिर फिनाइल डाल के पोछा लगाती हूँ, उसके बाद भी ना मतलब फ़र्श ऐसा हो जाता है, एक डेढ़ दो घंटा ठीक रहेगा, उसके बाद पूरा फर्श एकदम चिपचिपा सा। आजकल मैं मतलब दो से तीन टाइम पोछा लगा लेती हूँ, क्योंकि मेरा मन बिल्कुल नहीं मानता। अगर मेरा फर्श इस तरीके से चिपचिपा होता है ना तो मतलब ऐसा लगता है चलने में बहुत गंदा सा फील होता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मतलब पोछा वगैरह मैं लगाती रहूँ ताकि मेरा घर एकदम साफ़ सुथरा रहे। यहाँ पे देखिए पूरे घर में झाड़ू लग चुकी है, उसके बाद बारी आती है पूरे घर में पोछा लगाने की। और संडे को ना मतलब बहुत ज़्यादा डीपली क्लीनिंग नहीं हो पाती क्योंकि टाइम बहुत कम होता है और काम बहुत ज़्यादा होते हैं मेरे पास, तो इस वजह से यहाँ पे ये अब मैं आपसे मिल रही हूँ सीधा इवनिंग टाइम में। दिन में मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं करा, ये इवनिंग टाइम है। और यहाँ पे मैं ना बच्चों को थोड़ा सा स्टडी कराने के लिए मैंने बिठा रखा था। आज हमारा डिनर कुछ खास बनाने का प्लान था नहीं, तो इसलिए मैंने सोचा चलिए मैं बच्चों को थोड़ा सा बैठ जाऊँ उनके साथ। कल रात मैंने सात बजे या छः बजे से मैं बैठी थी और दस बजे तक मैंने बिट्टू का चार्ट बनाया था और बस उसको मैंने बना के दे दिया था। मैंने बोला आप कलर कर लो, बाकी मैंने जो भी पेंसिल से ड्रॉ करना होता है वो सारी चीज़ें मैंने कर ली थी। उसके बाद दोनों बच्चों को पढ़ने बिठा दिया है। और आज मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो कि मैंने सैटरडे शाम को बनाई थी पनीर की। आज की रेसिपी वो नहीं है, कल की रेसिपी है। तो आप लोग बोलते हो दीदी कभी कभी आप रेसिपी वगैरह भी शेयर करा कीजिए, अच्छा लगता है रेसिपीज़ देखना। तो चलिए चलते हैं किचन की तरफ। यहाँ पे मैंने प्याज ले लिए हैं तीन दाने बड़े बड़े से, मतलब बहुत बड़े भी नहीं बहुत छोटे भी नहीं, तीन दाने प्याज के ले रखे हैं मैंने। प्याज काट के बस हम इसको चॉपर में चॉप कर लेंगे बिल्कुल बारीक सा। साथ में मैंने लहसुन डाल दिया है, छः से सात कलियाँ लहसुन की डाली है और एक टुकड़ा इतना सा मैंने डाला है अदरक का। तो अदरक, लहसुन और प्याज और साथ में हरी मिर्ची, मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं जितनी आपको पसंद है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं मैं क्या बना रही हूँ। मैं बना रही हूँ शाही पनीर। तो शाही पनीर आज मैं कुछ अलग तरीके से बनाने वाली हूँ। हर किसी का अपना अपना तरीका होता है, मैं आपको अपना तरीका बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें चॉप कर ली हैं, इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप चाहे तो मिक्सी में भी चॉप कर रफ बिल्कुल पीस सकते हैं, एकदम जो पाउडर सा बन जाता है। और मैंने इसमें पीसा है चॉपर में, तो इसका मैंने बिल्कुल एकदम जो वो बन जाता है ना बिल्कुल पाउडर सा, बिल्कुल पतला सा पेस्ट, सॉरी तो मैं पेस्ट नहीं बना रही हूँ। और साथ में मैंने टमाटर भी चार दाने पीस लिए हैं। और ये है काजू जो मैंने पाँच से दस मिनट पहले गर्म पानी में भिगोने के लिए रख दिए थे।
और बस इनको भी मैंने पीस लिया। इसको मैंने मिक्सी में ही पीसा है क्योंकि मिक्सी में एकदम क्रीमी टेक्सचर आ जाता है ना, बहुत अच्छे से पीस जाता है। बस अब दूसरी तरफ हम इसको तड़का लगा लेंगे। यहाँ पे मैंने ले ली है कढ़ाई, उसमें डाल दिया है मैंने घी। शाही पनीर को घी में ही फ्राई किया जाता है। और उसके बाद घी गर्म हुआ, मैंने डाल दिया एक चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया है प्याज और लहसुन और हरी मिर्ची जो हमने पीस के रखी हुई थी, चॉपर में चॉप्ड करी हुई थी, वो डाल दी है। इनको हम बहुत अच्छे से फ्राई करेंगे। जो हमारा पिसा हुआ प्याज होता है ना, वो फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम लगाता है। हमें इसको तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर थोड़ा सा ब्राउनिश ना आ जाए। तो देखिए बहुत देर तक इसको फ्राई करना पड़ता है। यहाँ पे देखिए हमारे प्याज का कलर बिल्कुल चेंज हो गया, एकदम ब्राउन हो गया है और क्वांटिटी भी ना कम हो जाती है जब बहुत अच्छे से प्याज फ्राई हो जाता है। उसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें पिसा हुआ टमाटर, साथ में डाल दिया है काजू का पेस्ट जो हमने बना के रखा था। काजू हमें प्याज टमाटर डालने के बाद ही डालना है, प्याज के साथ नहीं डालना है, नहीं तो प्याज का कच्चापन नहीं निकलेगा। तो टमाटर डालने के बाद हमने काजू का जो पेस्ट बना के रखा था वो डाल दिया, एक अच्छा सा मिक्स दे दिया। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बेसिक मसाले। मैंने यहाँ पर डाल दिया है नमक, हल्दी पाउडर और साथ में धनिया पाउडर दो बड़े चम्मच, साथ में थोड़ा सा लाल मिर्च, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची भी डाली हुई है तो मैंने लाल मिर्च बस कलर के लिए डाली हुई है। बहुत ज़्यादा तीखा मैं नहीं बनाऊंगी क्योंकि मुझे अपने बच्चों की फरमाइश पे ही बनाना है, तो बच्चों के स्वाद में जो आए, बच्चों को जैसा पसंद आता है मेरा, मैं वैसा ही बनाऊंगी। सारे मसाले डालने के बाद हम इसको एक मिक्स देंगे, उसके बाद इसको छोड़ देंगे थोड़ी देर मसाले पकने के लिए और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे क्रीम। आप चाहे तो घर की फ्रेश क्रीम यूज़ कर सकते हैं। मेरे फ्रिज में मार्केट वाली क्रीम हमेशा रहती है क्योंकि मेरे दोनों बच्चों को पनीर बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ऐसी बच्चों की जो चीज़ें पसंदीदा होती है ना, तो वो सामान घर में आता ही रहता है, पनीर आता ही रहता है बार बार। तो इसलिए क्रीम मैं रखती हूँ, जब भी मैं बनाती हूँ तो क्रीम मैं थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ। क्रीम मैंने बहुत ज़्यादा ऐड नहीं किया है, जितना हमारे पास काजू का पेस्ट था उतना ही मैंने क्रीम भी ऐड किया है। बस एक मिक्सी देके इसको छोड़ देंगे हम पकने के लिए। बिल्कुल इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से ऑयल बिल्कुल सेपरेट ना हो जाए। तो दूसरी साइड यहाँ पे तब तक हम कर लेंगे पनीर के स्लाइसेस, इनको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। जैसा आपको पनीर के पीसेस पसंद है उस तरीके का आप कट करिए, बड़े छोटे जैसे आपके बच्चों को पसंद हो। और ये रेसिपी मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो हर तरीके का खाना नहीं खाते, और अगर आप इस तरीके से पनीर अपने बच्चों को खिलाएंगे, आपके बच्चे हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देती हूँ कि ज़रूर खाएंगे। यहाँ पे देखिए हमने घी बहुत कम डाला है, बस किनारे में आपने देखा होगा ना हल्का सा रेडनेस थी, तो बहुत कम घी था हमारे पास, सब्जी में हमने बहुत कम घी ऐड करा था, तो बहुत ज़्यादा ऑयल इसका सेपरेट नहीं होगा। बस आपको ऐसे ही आइडिया लगाना है कि हमारा मसाला ना पक चुका है। मसाला बहुत अच्छे से पक चुका है। अब इसको मिक्स करके सारा अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नीचे जला हुआ कुछ है तो हम चेक कर लेंगे। उसके बाद इसमें मैं डालूंगी आधा गिलास दूध। हाँ जी, दूध डालेंगे हम इसमें। आप चाहें तो दूध और डाल सकते हैं, मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करूँगी।
और अगर आप एक, आपको एकदम गाढ़ा चाहिए तो आप इतना ही दूध डालिए और इस तरीके की ग्रेवी भी काफ़ी अच्छी लगती है। पर मेरे बच्चों को ना ऐसी ग्रेवी पसंद नहीं है, उनको थोड़ा सा पतली ग्रेवी पसंद है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करूँगी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे, बस आधा गिलास पानी, नहीं तो इसका टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। और आप चाहे तो एक डेढ़ गिलास जितना भी मैंने आ, मतलब आपको ग्रेवी चाहिए उतना आप इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा पानी का यूज कर लिया है। पानी डालने के बाद अब मैंने इसमें डाल दिया है गरम मसाला। गरम मसाला की क्वांटिटी मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाली है, आप चाहे तो शाही मसाला जो पनीर का आता है उसको डाल सकते हैं। उसका टेस्ट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैंने गरम मसाला डाल दिया। और लास्ट में ना आप इसमें अब इसको थोड़ा देर पकने के लिए पहले छोड़ देंगे। लास्ट में क्या ऐड करना है मैं वो आपको बाद में बताती हूँ। थोड़ा देर पकने के लिए छोड़ा हमने इसको, देखिए दो से तीन मिनट पकाया। उसके बाद हमारी ग्रेवी ना बिल्कुल उबल के तैयार हो चुकी थी। दो से तीन मिनट या फिर पाँच मिनट, इससे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। सारी चीज़ें पक चुकी है, हमारा मसाला जो है ग्रेवी हमारी बिल्कुल तैयार है। बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर और पनीर डालने के बाद बस इसको एक मिक्स देंगे। उसके बाद हम इसको ढक के छोड़ देंगे पकने के लिए। पनीर डालने के बाद हमें बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाना है, बस आधे से एक मिनट ही हम इसको पकाएंगे, क्योंकि पनीर हमने लास्ट में इसलिए ऐड करा है, नहीं तो पनीर हमारा टूट जाएगा ना तो सारी सब्जी हमारी ख़राब हो जाएगी। अब देखिए मैंने उसको जो है पकने के लिए थोड़ा देर के लिए पकने के लिए छोड़ दिया है साइड में और इतनी देर में बना लेंगे गर्मा गर्म रोटियां। और ये ना एक दिन पहले का वीडियो है, मैं आपको एक बार फिर बता रही हूँ, नहीं तो बहुत से लोग बोलेंगे कि आ, मतलब आपने अलग अलग दिन का वीडियो शेयर करा है। रेसिपी मैंने शेयर करके कैप्चर करके रखी हुई थी अपने फ़ोन में, सैटरडे को मैंने बनाया था ये, तो मैं सोच रही थी आपके साथ मैं रेसिपी शेयर करूँगी। तो सैटरडे वाला वीडियो मेरा वैसे ही लॉन्ग हो गया था दस ग्यारह मिनट का, फिर मैं रेसिपी भी डाल देती ना तो और लंबा हो जाता, तो मैंने ये वाला क्लिप छोड़ दिया था ताकि मैं किसी और वीडियो में इसको आपके साथ शेयर कर पाऊँ। यहाँ पे गर्मा गर्म रोटियाँ बन के तैयार है। ये देखिए फाइनल लुक हमारे शाही पनीर का लग रहा है ना, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला पनीर, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ये पनीर। यकीन मानिए आप एक बार मेरी तरीके से बना के ज़रूर देखें। अगर आपके बच्चे दो रोटी खाते हैं ना तो तीन चार रोटी खा जाएंगे, इस बात की गारंटी मैं देती हूँ। लास्ट में हम इसमें ना थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, मैंने नहीं करी है क्योंकि मेरे बच्चे नहीं खाएंगे कस्तूरी मेथी डाल के, इसलिए। तो बस लास्ट में देखिए ये, ये क्लिप वापस से आ गई है संडे की। संडे को हमने डिनर वगैरह करने के बाद आइसक्रीम इंजॉय करी थी। हस्बैंड आइसक्रीम लेके आ गए थे, हालांकि आइसक्रीम खाने का मौसम बिल्कुल नहीं था पर वो ले आए थे, तो क्या करते, खानी पड़ी मुझे भी, नहीं तो मेरे गले की बिल्कुल बैंड बजी पड़ी है, गले में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है मुझे, तो खांसी का थोड़ा सा लग रहा है, शायद खांसी होगी मुझे अब। तो चलिए फ़िलहाल आइसक्रीम इंजॉय कर लेते हैं। इसी के साथ ही आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करूँगी। I hope आप सभी को आज का वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, bye bye and take care, good night.